हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Om learning class में। तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि ऋण पत्रों का निर्गमन जो है वो क्रय प्रतिफल के रूप में जब होता है तो उस कंडीशन में क्या जनरल एंट्रीज होती हैं। पहले इसका मतलब समझ लेते हैं। यहाँ पर इसका मतलब ये है क्रय प्रतिफल के रूप में ऋण पत्रों का निर्गमन का कि हाँ, जो कंपनी है वो कोई संपत्ति खरीद रही है या फिर कुछ भी कोई चीज़ है, चीज़ क्या मतलब वो संपत्ति ही होगी। तो कंपनी क्या है, किसी व्यक्ति से या किसी दूसरी कंपनी से कोई संपत्ति खरीद रही है, उस संपत्ति का भुगतान उसको करना ही होगा, लेकिन वो उस संपत्ति के भुगतान को नकद में ना करके, यानी कि उसका पैसा ना दे करके क्या कर रही है, उस व्यक्ति को अपने ऋण पत्र निर्गमित कर दे रही है। ठीक है, यानी कि संपत्ति का भुगतान वो कैसे कर रही है, अपने ऋण पत्रों को उस व्यक्ति को निर्गमित करके। ठीक है, तो यहाँ पर यही चीज़ हमें समझनी है कि जब कोई कंपनी किसी संपत्ति के को खरीदने के बदले में अपने ऋण पत्रों का निर्गमन किसी व्यक्ति को करती है तो उस कंडीशन में क्या जनरल एंट्रीज होती हैं। तो सबसे पहले इस कंडीशन में जो जनरल एंट्री होगी वो होगी संपत्ति को खरीदने की। ठीक है, संपत्ति को उधार, मतलब पहले तो खरीद रही है तो उधार ही एक तरीके से मानेंगे हम लोग कि उधार खरीद रही है, उसके बाद हम लोग भुगतान की एंट्री करेंगे। तो जब संपत्ति को खरीद रही है तो जो भी एसेट्स होगा उसका नाम हम लोग लिख देंगे। फिलहाल यहाँ पे हम लोग एसेट्स अकाउंट को डेबिट करेंगे और टू क्या होगा, किससे हम लोग खरीद रहे हैं उसका नाम हो जाएगा। तो यहाँ पे वेंडर्स लिख दे रहे हैं। ठीक, अगर क्वेश्चन में नाम दिया है तो आप नाम लिखेंगे, नाम नहीं दिया है तो वेंडर्स अकाउंट करेंगे। ये कब होगा, जब संपत्ति खरीदी जा रही है तब। उसके बाद अब इस संपत्ति का भुगतान होगा, तो किसे भुगतान होगा, वेंडर को होगा। कैसे भुगतान होगा, ऋण पत्रों को निर्गमित करके। अब आप ये जानते हैं कि जब ऋण पत्र का निर्गमन होता है तो वो तीन तरीके से होता है, चाहे सममूल्य पर, प्रीमियम पर और कटौती पर। तो कंपनी तीनों में से ही किसी भी तरीके को अपना सकती है। तो हम लोग को तीनों तरीका देखना होगा। तो सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं सममूल्य पर निर्गमन करके। ठीक है, सममूल्य पर निर्गमन करके भुगतान करना। ठीक है, तो इस कंडीशन में क्या एंट्री होगी, तो किसको निर्गमन हो रहा है, वेंडर को। ठीक है, तो वेंडर्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा, टू debentures अकाउंट हो जाएगा। बस सिर्फ और सिर्फ इतना ही हमें दिखाना है। ठीक है, सम मूल्य पर निर्गमन हो रहा है तब। ऐसा क्यों, तो देखिए यहाँ पर किश्तों में भुगतान नहीं होता, यानी कि एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, ये सारी चीज़ें यूज़ नहीं होंगी। यहाँ पर एक मुश्त राशि का भुगतान होगा। ठीक है, जैसे कि जितने का संपत्ति उसने खरीदा है उतने का उतने रुपए के ऋण पत्र वो उसको निर्गमित करके एक ही बार में पेमेंट करके खाली हो जाएगी कंपनी। ठीक, तो इस तरीके से होगा। अब ये हो गया सम मूल्य पर। दूसरा हो गया, मान लीजिए अगर प्रीमियम पर निर्गमन कर रही है तब प्रीमियम पर निर्गमन करके भुगतान, इस कंडीशन में क्या होगा, तो हो जाएगा vendors account debit to debentures account और फिर to security premium reserve account. ठीक, तो जैसा कि हम लोग जब प्रीमियम पर निर्गमन करते हैं तो नॉर्मली क्या करते हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट को क्रिएट करते हैं अलॉटमेंट के टाइम पे। सेम वही कंडीशन यहाँ पे भी है कि सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट को हम लोग को क्रिएट कर देना है बस, और कुछ यहाँ पर हमें अलग से करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, अब इसके बाद लास्ट एक और एंट्री हो सकती है, मतलब वो कंडीशन पर निर्गमन करती है, डिपेंड करती है। तो क्या होगा, कटौती पर निर्गमन करके भुगतान करना, कटौती पर निर्गमन करके भुगतान। तो इस कंडीशन में क्या एंट्री होगी, तो वही सिंपल सी एंट्री होगी। सबसे पहले हम लोग वेंडर्स अकाउंट डेबिट करेंगे, ठीक। फिर क्योंकि कटौती पर निर्गमन है तो discount on issue of debenture account को भी डेबिट करेंगे और टू debentures अकाउंट हो जाएगा। ठीक, बस इतना ही हम लोग को यहाँ पर करना होता है। कटौती पर निर्गमन करेंगे तो discount on issue of debenture को डेबिट करेंगे और टू debentures अकाउंट हो जाएगा। अब यहाँ पर मेन बात जो आती है, देखिए ये तीन तरीके से जो है वो भुगतान होगा। तो हमारे क्वेश्चन के हिसाब से जो तरीका हमारे क्वेश्चन में दिया होगा भुगतान करने का, उस हिसाब से हम लोग वो जनरल एंट्री करेंगे। और एक ये संपत्ति को उधार खरीदने की एंट्री तो करनी है, ठीक, यानी कि दो एंट्री हमारी क्वेश्चन में होगी मेनली। अब उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ ये समझ में जो है समझने की ज़रूरत है, वो ये है कि क्वेश्चन में जो दिया रहता है, जैसे बोला रहेगा कि आपने एक लाख की संपत्ति खरीदी, ठीक, एक लाख की आपने संपत्ति खरीदी। अब उसके आगे क्वेश्चन में कहा रहेगा कि उसका भुगतान करने के लिए कंपनी ने सौ रुपये वाले जो है वो ऋण पत्र निर्गमित किए। तो यहाँ पर कम क्वेश्चन आपको ये नहीं बता रहा कि आपने कितने ऋण पत्र निर्गमित किए हैं। ऐसा अधिकतर हर क्वेश्चन में होता है कि आपको ऋण पत्र की वैल्यू तो बता रही है कि कितने का आपने ऋण पत्र निर्गमित किया, बट कितने ऋण पत्र यानी क्वांटिटी कितनी है ऋण पत्रों की, ये आपको नहीं बताया रहता। तो उसके लिए एक फार्मूला हम लोग अपनाते हैं, उस फार्मूले पर रख के हम लोग ऋण पत्रों की संख्या निकालते हैं कि कंपनी ने संपत्ति का भुगतान करने के लिए कितना ऋण पत्र निर्गमित किया है। तो आइए हम लोग उसको देख लेते हैं। तो सिंपल सा हमारा जो है वो आ, है इसका फार्मूला। फार्मूला क्या है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं नंबर ऑफ debentures हमें निकालने हैं, यानी कि ऋण पत्रों की संख्या हमें निकालनी है। तो कैसे निकलेगा, तो फार्मूला है परचेस कंसिडरेशन, यानी कि जितने में हमने संपत्ति खरीदी है उसकी वैल्यू हम लोग यहाँ पे दिखाएंगे, अपॉन करेंगे issue price, issue price per debenture. बस देखिए कितना सिंपल सा फॉर्मूला है। नंबर ऑफ debentures निकालने के लिए क्या करना है, purchase consideration upon issue price per debenture, ठीक है। ऐसे इस तरीके से हम लोग को निकालना है। अब आप समझ नहीं पा रहे हैं कैसे, देखिए जैसे मान लीजिए कि हमें एग्जाम्पल में मान लीजिए कि एक लाख रुपए का भुगतान करना है, जिसके लिए कंपनी जो है वो सौ रुपये वाले ऋण पत्र का सौ रुपये पे ही निर्गमन कर रही है, यानी कि सम मूल्य पे निर्गमन कर रही है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, एक लाख को हम लोग डिवाइड करेंगे सौ रुपये से, यानी कि एक ऋण पत्र की वैल्यू जो है वो कितनी है, सौ रुपये। तो सौ से डिवाइड करेंगे, ये हो गया सम मूल्य पे। अगर मान लीजिए कंपनी प्रीमियम पे निर्गमन कर रही है तो एक लाख ऋण पत्रों का भुगतान करने के लिए मान लीजिए दस परसेंट प्रीमियम है तो कितना हो गया, सौ और दस परसेंट यानी कि दस रुपये प्रीमियम। तो टोटल वैल्यू कितनी हो गई एक ऋण पत्र की, एक सौ दस रुपये। तो हम लोग डिवाइड करेंगे एक सौ दस से, अब जो वैल्यू आएगी वो हमारे ऋण पत्रों की संख्या होगी। या फिर कटौती पर निर्गमन कर रही है तो एक लाख का भुगतान करना है, मान लीजिए दस परसेंट कटौती पे यानी कि दस रुपये की छूट पे, तो कितना हो गया, नब्बे रुपये पर निर्गमन हो गया। तो नब्बे से यहाँ पे हम लोग डिवाइड करेंगे। तो जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो जो वैल्यू आएगी हमारी वो क्या आएगी, वो हमारी नंबर ऑफ debentures आएगी, यानी परचेज कंसिडरेशन यानी कि जितना हमें भुगतान करना है अपॉन इशू प्राइस पर debenture, यानी कि एक debenture हम लोग कितने रुपए में इशू कर रहे हैं उससे हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। सम मूल्य पे तो सम मूल्य पे, प्रीमियम है तो प्रीमियम के साथ, और डिस्काउंट पे है तो डिस्काउंट को हटा करके। ठीक, तो ये तरीका हो गया। अब आइए इसके बेस पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए जैसा कि हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि कुमुद लिमिटेड ने निन्यानवे लाख रुपए मूल्य की भूमि और भवन खरीदा है और विक्रेता को क्रय प्रतिफल में ऋण पत्रों का निर्गमन किया है। शर्तें दी हैं कि पहला निर्गमन जो है वो सौ रुपये वाले पंद्रह परसेंट ऋण पत्रों का सब मूल्य पर निर्गमन हुआ है। दूसरी कंडीशन ये है कि सौ रुपये वाले पंद्रह परसेंट ऋण पत्रों का निर्गमन दस परसेंट प्रीमियम पर हुआ है। और तीसरी कंडीशन है कि सौ रुपये वाले पंद्रह परसेंट ऋण पत्रों का निर्गमन दस रुपये छूट पर हुआ है। तो देखिए यहाँ पर एक ही क्वेश्चन में हमें तीनों कंडीशन दी है, यानी कि ये कहा है कि निन्यानवे लाख रुपए की भूमि भवन खरीदी गई है और हमें ये मान के जनरल एंट्री करना है कि पहली कंडीशन सम मूल्य पर है, दूसरी कंडीशन प्रीमियम और तीसरी कंडीशन जो है वो कटौती पर अगर है, तो इन तीनों ही अलग अलग कंडीशंस में कंपनी के जर्नल में क्या लेखे किए जाएंगे। ठीक है, तो आइए हम लोग एक ही क्वेश्चन में इसको समझ लेते हैं। तो जैसा कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, संपत्ति खरीदने की एंट्री होगी। ठीक है, तो भूमि भवन खरीदा गया है तो क्या हो जाएगा, land and building account debit. अब किससे खरीदा गया है उसका नाम नहीं लिखा है तो हम लोग क्या करेंगे, टू वेंडर्स अकाउंट। ठीक, ये हो गया संपत्ति खरीदने की एंट्री। कितने की खरीदी गई है, तो निन्यानवे लाख की। ठीक है, ये दिखा देंगे। इसके बाद बोला है कि पहला कंडीशन दिया कि मान लीजिए इसके लिए जो भुगतान हो रहा है वो सौ रुपये वाले ऋण पत्रों को सम मूल्य पर निर्गमित करके हो रहा है, तो सम मूल्य पर निर्गमन की एंट्री क्या हो जाएगी, तो हो जाएगा वेंडर्स अकाउंट डेबिट करेंगे टू कितना है, पंद्रह परसेंट ऋण पत्र है ना, तो फिफ्टीन परसेंट debentures अकाउंट हो जाएगा। ठीक, अब देखिए वही समस्या यहाँ पे खड़ी हुई कि कितने debenture को इशू किया जाएगा, ऐसा क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया हुआ है। तो एक debenture की वैल्यू कितनी है, सौ रुपये, हमें भुगतान कितना करना है, निन्यानवे लाख। तो हम आपको बता चुके हैं कि क्या होगा तब यहाँ पे निन्यानवे लाख का भुगतान करना है अपॉन में एक debenture की वैल्यू कितनी है, सौ रुपये। इस हिसाब से कितना हो गया, तो निन्यानवे हज़ार debentures हो जाएंगे। ठीक, जब हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो कंपनी कितने debenture इशू कर रही है, निन्यानवे हज़ार debenture सौ रुपये के रेट से इशू करेगी, तो वो निन्यानवे लाख का भुगतान कर पाएगी। ठीक, ये चीज़ हो गया। दूसरी कंडीशन दिया है कि मान लीजिए प्रीमियम पे दस परसेंट अगर प्रीमियम पे कंपनी निर्गमन करके भुगतान करना चाह रही है तो क्या एंट्री होगी, तो उस कंडीशन में क्या एंट्री होती है, वेंडर्स अकाउंट डेबिट करते हैं हम लोग to fifteen percent debentures account और क्या हो जाएगा, to security premium reserve account. ठीक, इतनी यही बस एंट्री होगी। अब यहाँ पे भी वही चीज़ है कि हमें नंबर ऑफ debentures निकालने होंगे, तो कैसे निकालेंगे, तो देखिए निन्यानवे लाख का भुगतान करना है और एक debenture की वैल्यू कितनी है, सौ रुपये का एक debenture है जिसको दस परसेंट प्रीमियम पे, यानी कि दस रुपये प्रीमियम का उसमें ऐड होगा। तो एक debenture की वैल्यू कितनी होगी, एक सौ दस रुपये। तो एक सौ दस रुपये से हम लोग यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो कितना हो गया, जब हम लोग एक सौ दस रुपये से डिवाइड करेंगे तो कंपनी को इसके लिए नब्बे हज़ार debentures इशू करने होंगे, यानी कि नब्बे हज़ार debenture जब कंपनी एक सौ दस रुपये के रेट से इशू करेगी तो वो निन्यानवे लाख रुपये का भुगतान कर पाएगी। तो यहाँ पे हो जाएगा नब्बे हज़ार debentures को एक सौ दस पे निर्गमित कर रही है तो निन्यानवे लाख का भुगतान होगा। अब यहाँ पे अमाउंट क्या दिखाएंगे, तो debentures के सामने हम लोग debentures की जो रियल वैल्यू है वो दिखाएंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा, नब्बे हज़ार debentures का सौ रुपये के रेट से रियल वैल्यू और नब्बे हज़ार debentures का दस रुपये के रेट से प्रीमियम। तो यहाँ पे हो गया आपका नौ लाख, सॉरी नब्बे लाख और फिर यहाँ पे नौ लाख हो गया ना आपका टोटल निन्यानवे लाख रुपए। ठीक, फिर तीसरी कंडीशन दी है कि मान लीजिए कटौती पे निर्गमन हो रहा है, तो बस वही सिंपल सी एंट्री हम लोग क्या करेंगे, वेंडर्स अकाउंट डेबिट करेंगे, discount on issue of fifteen percent debenture account debit करेंगे to fifteen percent debentures account करेंगे। ठीक, अब यहाँ पे निर्गमन जो है वो दस परसेंट कटौती पे हो रहा है, यानी कि दस रुपये कम पे। तो एक ऋण पत्र की वैल्यू है सौ रुपये, उसमें दस रुपये कम कर दीजिए, तो यानी कि एक ऋण पत्र जो है वो कितने पे निर्गमन हो रहा है, नब्बे रुपये पे। और हमें भुगतान कितना करना है, निन्यानवे लाख का। तो निन्यानवे लाख का भुगतान करना है और एक ऋण पत्र नब्बे रुपये पे निर्गमित हो रहा है, तो हमें कितने ऋण पत्र निर्गमित करने पड़ेंगे, तो एक लाख दस हज़ार ऋण पत्र निर्गमन अगर होगा नब्बे रुपये के रेट से तो निन्यानवे लाख रुपये का भरपाई हो पाएगा। तो हम लोग यहाँ पे अमाउंट क्या दिखाएंगे, यहाँ हो जाएगा एक लाख दस हज़ार ऋण पत्र जो है वो हमारे कितने के हैं, सौ रुपये के। सॉरी गलती हो गई, नहीं सही है। हम लोग क्या करेंगे, एक लाख दस हज़ार ऋण पत्र निर्गमित होंगे जिनकी रियल वैल्यू कितनी होनी चाहिए, सौ रुपये, यानी कि है जो रियल वैल्यू वो है सौ रुपये। तो इस हिसाब से टोटल जो निर्गमन होगा वो कितने, आ, कितने रुपए का होगा, तो एक करोड़ दस लाख रुपए का निर्गमन जो है वो होगा। अब क्योंकि ये नब्बे रुपये के रेट से हो रहा है तो एक लाख दस हज़ार ऋण पत्रों का निर्गमन नब्बे रुपये के रेट से हो रहा है, तो नब-, निन्यानवे लाख का जो है वो भुगतान हो जाएगा हमारे वेंडर को। और डिस्काउंट कितना है, तो एक लाख दस हज़ार ऋण पत्रों पे दस रुपये के दर से डिस्काउंट है, तो कितने का डिस्काउंट, ग्यारह लाख रुपए का डिस्काउंट है।
ठीक, बस हम लोग को इतना दिखाना है। तो देखिए वेंडर को तो नब्बे रुपये की दर से जब एक लाख दस हज़ार ऋण पत्रों का निर्गमन हुआ तो उसे निन्यानवे लाख रुपए मिल गए, उसे तो इसी से मतलब था, तो उसे अपनी रकम मिल गई है। ग्यारह लाख रुपए का डिस्काउंट जो है वो कंपनी अपनी ओर से दी है, जो रियल वैल्यू थी सौ रुपये के हिसाब से वो हमने debentures के सामने दिखा दी। ठीक, तो ये तीन कंडीशंस हमें एक ही क्वेश्चन में दिए हुए थे कि अगर भुगतान करने के लिए इन तीनों में से कोई भी एक कंडीशन में हम लोग कैसे जनरल एंट्री करेंगे। तो I hope कि आप लोग को ये चीज़ें जो है वो काफ़ी अच्छे से समझ में आई होंगी। ठीक है, अब इसके बाद जो हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व एंड थर्टीन है, ये दोनों भी सेम इसी तरीके से है, इसलिए हम आपको इसको सॉल्व नहीं करवाएंगे। थोड़ा सा चेंजेस इसमें ये दिया हुआ है कि जैसे दो लाख बीस हज़ार में भवन खरीदा गया है और आधा जो है वो आधा भाग नकद में भुगतान किया गया है और आधे भाग के लिए ऋण पत्र निर्गमित किया गया है, तो कोई दिक्कत नहीं है। एक दो लाख बीस हज़ार का भवन है, इसका आधा कितना हुआ, एक लाख दस हज़ार। तो सबसे पहले हम लोग भवन खरीदने की एंट्री करेंगे जैसे हम लोग नॉर्मली करते हैं, उसके बाद आधा भुगतान करेंगे यानी कि वेंडर डेबिट टू कैश कर देंगे, कितना, एक लाख दस हज़ार, इसका आधा, और फिर बाकी का जो एक लाख दस हज़ार और बच रहा है उसके लिए ऋण पत्रों के निर्गमन करने की एंट्री करेंगे। यहाँ पर क्या हुआ है, जो निर्गमन है प्रीमियम पे, तो प्रीमियम वाली एंट्री कर देंगे, और सेम वही कंडीशन यहाँ पर है कि आधे भाग का भुगतान नकद में हुआ है लेकिन जो निर्गमन है वो जो है वो छूट पे हुआ है, तो यहाँ पर डिस्काउंट वाली एंट्री कर देंगे। ठीक, तो I hope कि आपको यहाँ पे ये दोनों चीज़ें समझ में आएंगी। यहाँ पर दो की जगह पे तीन एंट्री होगी, एक भाव, एक संपत्ति खरीदने की, फिर दूसरा आधा भाग नकद भुगतान करने की, और तीसरी एंट्री जो है वो ऋण पत्रों के निर्गमन की। ठीक, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आप लोग को ये सारी चीज़ें जो हैं वो समझ में अच्छे से आएंगी। फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।